हेलो फ्रेंड, आज के इस सेशन में हम MONOCLINIC SYSTEM के पॉइंट ग्रुप के बारे में दोस्तों डिस्कशन करेंगे। जो भी MONOCLINIC SYSTEM होते हैं यहाँ पे दोस्तों, इनका दोस्तों थ्री एक्सिस होता है, A axis, B axis and C axis. But यहाँ पे जो तीनों एक्सिस होते हैं not equal to each other दोस्तों, अनइक्वल तीनों ही एक्सिस रहते हैं। और यहाँ पे A perpendicular to B, B perpendicular to C, but C is not perpendicular to A होता है दोस्तों, ये थोड़ा याद रखिएगा। A perpendicular to B, B perpendicular to C, C is not perpendicular to A. उसके बाद दोस्तों यहाँ पे जो सिमेट्री होते हैं, आपको वन प्लेन ऑफ सिमेट्री मिल जाएगा, वन सेंटर ऑफ सिमेट्री मिल जाएगा and one axis of symmetry दोस्तों मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों देर नहीं करते हैं, हम पॉइंट ग्रुप को यहाँ पे समझने की कोशिश करते हैं। जो MONOCLINIC SYSTEM में पॉइंट ग्रुप होता है दोस्तों, एक होता है हमारा टू, दूसरा होता है हमारा एम एंड तीसरा होता है दोस्तों हमारा टू बाई एम। दोस्तों यहाँ पे एक शॉर्टकट याद रख लीजिए। शॉर्टकट क्या है दोस्तों, ये जो कहीं पे भी MONOCLINIC SYSTEM पे टू लिखा जाता है, ये किसको इंडिकेट करता है दोस्तों, बी एक्सिस को इंडिकेट करता है, which is having two fold symmetry. B axis two किसको इंडिकेट करता है, B axis having two fold symmetry. Okay, और दोस्तों यहाँ पे जो एम होता है, एम किसको इंडिकेट करता है दोस्तों, एम होता है हमारा mirror plane. Okay, mirror plane किसका मिरर प्लेन, ये दोस्तों ए ही, हर टाइम MONOCLINIC SYSTEM में ए ही मिरर प्लेन बनेगा दोस्तों। मिरर प्लेन को ये इंडिकेट करता है, कौन सा, ए मिरर प्लेन। ओके, मैं यहाँ पे ए मिरर प्लेन को ये इंडिकेट जनरली करता है। तो कहीं पे भी एम लिखा है तो दोस्तों ये ए एक्सिस एक मिरर प्लेन है। ए एक्सिस दोस्तों क्या है दोस्तों, एक मिरर प्लेन है। तो बस इतना में ही आपका आज का काम हो जाएगा दोस्तों MONOCLINIC SYSTEM पे। देखिए टू दिया गया है, मतलब ये हमारा B axis two fold symmetry है दोस्तों। तो चलिए हम शुरू करते हैं, हमारा ये सी एक्सिस पहले ड्रॉ कर लेते हैं। ओके, इसके साथ दोस्तों हम ये हमारा सी एक्सिस हो गया। इसके बाद दोस्तों ए एक्सिस हम ड्रॉ करते हैं, ये हमारा ए एक्सिस बन गया। ए एक्सिस में एम लिखा है क्या, नहीं है, यहाँ पे ओनली टू लिखा है। तो उसके बाद दोस्तों बी एक्सिस को ड्रॉ करते हैं, बी एक्सिस तो टू लिखा है, मतलब बी एक्सिस क्या है दोस्तों, having two fold symmetry. Okay, ये हमारा बी एक्सिस है, ये हमारा बी एक्सिस है, ये हमारा ए एक्सिस है। तो यहाँ पे B axis having two fold symmetry. अगर यहाँ पे एक नोटे, नोटेशन लेते हैं दोस्तों, ओके, जब ये रोटेशन के कारण, ओके, टू फोल्ड के कारण ये जो नोटेशन, ये, ये जो आप नोटेशन देख रहे हो दोस्तों, यहाँ पे रिपीट हो जाएगा। और कैसा फेस बनाएगा दोस्तों, ऐसा फेस आपको देखने को मिलेगा। ओके, मैं आपको इसका फिगर आगे की मतलब कि स्लाइड में दिखाने की कोशिश करूंगा दोस्तों, लेकिन आपको ये ड्रॉ करना होगा कहीं पे भी अगर टू का अगर पॉइंट ग्रुप ड्रॉ कर रहा है तो। ये दोस्तों बी एक्सिस है, which is, which is two fold symmetry. Okay, B axis हमारा क्या है दोस्तों, टू फोल्ड सिमेट्री, और यहाँ पे एक पॉइंट है, ये देखिए दोस्तों दूसरा। उसके बाद हम एम को ड्रॉ करेंगे दोस्तों। एम, एम को कैसे ड्रॉ करते हैं, हम सी एक्सिस को पहले ड्रॉ करेंगे दोस्तों। ये हमारा क्या है, हमारा ये सी एक्सिस है। ओके, ये पॉइंट दे देते हैं। तो उसके बाद दोस्तों हम ए को ड्रॉ करेंगे। ए को देखिए, ये हमारा ए बन गया। उसके बाद दोस्तों बी को भी ड्रॉ करेंगे ऐसे ही, ये हमारा बी बन चुका है। यहाँ पे टू लिखा तो नहीं है दोस्तों, टू तो लिखा नहीं है तो कुछ नहीं होगा, लेकिन एम लिखा है दोस्तों, which is indicating A axis is a mirror plane. तो ए एक्सिस अगर मिरर प्लेन होगा तो दोस्तों मिरर प्लेन सॉलिड बनेगा दोस्तों, ए एक्सिस सॉलिड बनेगा यहाँ पे। ओके, तो सॉलिड बन चुका है दोस्तों। यहाँ पे जो पॉइंट ग्रुप यहाँ पे अगर लेंगे तो मिरर प्लेन दोस्तों यहाँ पे आएगा, मिरर इमेज दोस्तों यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जो पॉइंट लेते थे टू फोल्ड के कारण दोस्तों ऐसे आता था, लेकिन यहाँ पे पॉइंट लेने के कारण यहाँ पे वही, क्योंकि मिरर इमेज ऑलवेज यहाँ पे भी जैसा होगा एक मिरर प्लेन यहाँ पे भी ऐसा ही होगा दोस्तों। ओके, तो आपको यहाँ पे क्या था दोस्तों, टू का काम ओनली फोल्डिंग देने का काम होगा। यहाँ पे अगर इमेज होगा तो यहाँ पे ऐसा ही होगा दोस्तों। अगर मिरर प्लेन दिया गया है तो एक एक्सिस में मिरर प्लेन होगा, और दोस्तों यहाँ पे अगर एक पॉइंट जैसा ही होगा यहाँ पे भी ऐसा ही होगा दोस्तों पॉइंट। और दूसरा यहाँ पे टू बाई एम भी दिया गया है। हम नेक्स्ट की स्लाइड में हम इसको डिस्कशन करते हैं। ओके, नेक्स्ट स्लाइड में हम डिस्कशन करते हैं दोस्तों क्या दिया गया है दोस्तों, टू बाई एम। मैं बताया था टू का काम बी एक्सिस और एम का काम दोस्तों A axis, B axis having two fold symmetry. तो चलिए दोस्तों हम शुरू करते हैं। बी का काम यहाँ पे हो जाता है, शुरू करते हैं यहाँ पे। ओके, ये देखिए हमारा बी, बी ये पहले सी तो बना लेते हैं, सी। ओके, उसके बाद दोस्तों हम बी का काम यहाँ पे शुरू करते हैं। ये हमारा बी एक्सिस है। ओके, कोई भी आप इंटरचेंज कर सकते हैं। ये हमारा ए एक्सिस है दोस्तों। ओके, तो हम इसको ए लिख लेते हैं जो कि अनइक्वल है, ये लिख लेते हैं हमारा बी। तो बी लिखने के कारण दोस्तों यहाँ पे टू लिखा है, लिखा गया है दोस्तों, टू के कारण यहाँ पे दोस्तों टू फोल्ड बन, बन जाएगा। यहाँ पे दोस्तों क्या बनेगा कि आपका टू फोल्ड बन जाएगा। और एम भी है दोस्तों, M which is perpendicular to A, okay, B के परपेंडि, बी के नीचे बाई एम दिया गया है, मतलब बी एक्सिस को परपेंडिकुलरली एक एक्सिस है which is a mirror plane which is known as A axis also. तो यहाँ पे ए एक्सिस दोस्तों क्या है, एक मिरर प्लेन, आपको एक सॉलिड लाइन ड्रॉ करना होगा दोस्तों। तो अगर एक इमेज लेंगे आप यहाँ पे दोस्तों, टू फोल्ड के कारण, इसी टू फोल्ड के कारण दोस्तों ये इमेज दोस्तों यहाँ पे बनेगा ऐसा। लेकिन यहाँ पे क्या है दोस्तों, मिरर प्लेन है। यहाँ पे दोस्तों एक मिरर प्लेन है। इस मिरर प्लेन के कारण ये वाला जो यहाँ पे इमेज होगा दोस्तों ऐसा रहेगा दोस्तों, इक्वल। यहाँ पे जो इमेज है दोस्तों ये ऐसा रहेगा। यहाँ पे देखिए ये वाला इमेज यहाँ पे ऐसा दिखेगा, ये वाला इमेज दोस्तों मिरर प्लेन के कारण आपको ऐसा देखने को मिलेगा। तो यही है दोस्तों स्पेनोइड, इसको हम मोनोक्लिनिक प्रिज्म भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं दोस्तों, मोनोक्लाइनिक प्रिज्म भी हम बोलते हैं।
मोनोक्लिनिक या प्रिज्म भी हम इसको बोलते हैं दोस्तों। तो यही है, हम यहाँ पे आपको डोमेटिक ग्लास जहाँ पे दोस्तों जो टू वाला हम यहाँ पे दिखा रहे थे, ये देखिए दोस्तों टू, एक दोस्तों ये हमारा एक एक हमारा प्लेन है, दूसरा प्लेन दोस्तों उसको रोटेट करने के बाद दोस्तों यहाँ पे तैयार हो रहा है। ओके, यहाँ पे देखिए दोस्तों एक बीच में क्या है दोस्तों, एक मिरर प्लेन है, ये देखिए बीच में मिरर प्लेन, तो इसको हम एम बोलते हैं। A axis having a mirror plane, तो ये हमारा बी एक्सिस हो जाएगा, ए ये हमारा बी एक्सिस, ये हमारा ए एक्सिस। तो यहाँ पे अगर ए एक्सिस में एक पॉइंट दे देते हैं तो अपोजिट में ऐसा पॉइंट आएगा, लेकिन यहाँ पे एक ऐसा इसको रोटेशन के कारण दोस्तों बन रहा है, इसके कारण यहाँ पे ऐसा ही नोटेशन दोस्तों आएगा। तो चलिए दोस्तों टू बाई एम, और यही थे दोस्तों मोनोक्लिनिक के टू, जिसको हम स्पेनोइडल क्लास बोलते हैं, ये दोस्तों एम जिसको हम डोमाटिक क्लास बोलते हैं, क्योंकि यहाँ पे एक मिरर प्लेन होता है। ओके, यहाँ पे एक मिरर प्लेन होता है, और दोस्तों ये टू बाई एम होता है। यहाँ पे आप समझ भी सकते हैं इस फिगर को देख के कि देखिए दोस्तों यहाँ पे हम रोटेट कर रहे हैं, ओके, और ये हमारा यहाँ पे क्या है दोस्तों, ए एक्सिस है। ओके, ये देखिए दोस्तों ए एक्सिस, अगर ये दोस्तों एक मतलब कि आपका पॉइंट हो गया तो यहाँ पे मिरर प्लेन के कारण यहाँ पे सेम फेस दोस्तों यहाँ पे एक मिरर इमेज तैयार हो जाएगा। ओके, और यहाँ पे आप अगर रोटेट करेंगे, यहाँ पे अगर आप बी एक्सिस को रोटेट करेंगे, ये दोस्तों आपका बी एक्सिस, ओके, ये ये आपका ए एक्सिस, ये आपका ये आपका दोस्तों बी एक्सिस है। तो अगर यहाँ पे आप अगर रोटेट करेंगे दोस्तों, ये वाला पॉइंट ये यहाँ पे दोस्तों रिपीट हो जाएगा, ये वाला पॉइंट देखिए दोस्तों यहाँ पे रोटेट हो जाएगा। ओके, तो यही है दोस्तों स्पेनोइडल क्लास और डोमाटिक क्लास। ये सब दोस्तों ओपन फॉर्म है, ये सभी form open form monoclinic system और ट्राइक्लिनिक के जितने भी आप पॉइंट ग्रुप देखेंगे ये सभी दोस्तों ओपन होगा। ओके, उसके बाद two by M, two by M कैसे ड्रॉ किए दोस्तों आप समझ सकते हैं। हम यहाँ पे टू बाई एम पहले सी एक्सिस को ड्रॉ करते हैं दोस्तों, सी एक्सिस को हम ड्रॉ करते हैं। ओके, सी एक्सिस के बाद हम ए एक्सिस को ड्रॉ करते हैं। ए टू बाई एम ना, ये दोस्तों बी एक्सिस है, ये ए, तो पहले ए एक्सिस हमारा ड्रॉ हो गया। उसके बाद दोस्तों बी एक्सिस हम ड्रॉ करते हैं which is perpendicular, B axis having two fold symmetry. ये देखिए दोस्तों मैंने टू फोल्ड ड्रॉ कर लिया, ये हमारा टू फोल्ड है, ये हमारा टू फोल्ड है। तो यहाँ पे जब नोटेशन लेंगे दोस्तों, यहाँ पे टू फोल्ड के कारण ऐसा आएगा, लेकिन यहाँ पे जो इमेज मिरर इमेज फॉर्मेशन हुआ है दोस्तों, यहाँ पे आपका ऐसा और ऐसा आएगा दोस्तों। लास्ट में ऑपोजिट आप कहीं पे भी ए एक्सिस और बी एक्सिस को इंटरचेंज कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं दोस्तों, क्योंकि म्यूचुअली परपेंडिकुलर आपको यहाँ पे, लेकिन म्यूचुअली परपेंडिकुलर रखना पड़ेगा, लेकिन आपको लिखना भी पड़ेगा। जो टू फोल्ड दिए गया है वो बी एक्सिस है और ये ए एक्सिस है, आप उसको और ऑपोजिट भी कर सकते हो, कोई दिक्कत की बात नहीं है। ऑपोजिट मतलब ऐसे भी आप कर सकते हो, ये हमारा ए एक्सिस है मिरर प्लेन और ये दोस्तों हमारा बी एक्सिस है, जो कि एक मिरर प्लेन नहीं है। इसको आप फोल्डिंग दे सकते हो, यहाँ पे एक पोजीशन, यहाँ पे एक पोजीशन, और दोस्तों यहाँ पे आपका मिरर इमेज फॉर्मेशन हो गया। ओके, ये हमारा मिरर इमेज फॉर्मेशन हो गया। तो ये तीनों मतलब कि पॉइंट ग्रुप आपको MONOCLINIC SYSTEM में देखने को मिलता है दोस्तों। एक टू होता है जिसका फिगर आप स्पेनोइडल फिगर आप देख सकते हैं। ओके, यहाँ पे पॉइंट देंगे तो यहाँ पे आएगा। एम होता है दोस्तों ए एक्सिस एक मिरर प्लेन है, ये एक एक्सिस, यहाँ पे एक मिरर इमेज तैयार होगा। देखिए यहाँ पे फिगर पे, यहाँ पे एक फेस है, यहाँ पे एक फेस है, इसको हम डोम बोलते हैं। और टू बाई एम जिस, जिसको हम डिस्पेनोइड भी बोलते हैं दोस्तों, MONOCLINIC प्रिज्म भी बोलते हैं। ये एक ओपन फॉर्म है, सभी ओपन फॉर्म होते हैं दोस्तों। ये ए एक्सिस है, ये बी एक्सिस। बी एक्सिस को आपको यहाँ पे टू फोल्ड दिया गया है दोस्तों। तो यहाँ पे एक पॉइंट होगा तो यहाँ पे मिरर इमेज तैयार होगा, जैसे देखिए यहाँ पे। और यहाँ पे अगर पॉइंट होगा तो टू फोल्डिंग भी यहाँ पे ही होगा, तो टू फोल्डिंग यहाँ पे, यहाँ पे ऐसे फॉर्मेशन होगा दोस्तों।